मैं सुमित एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel education Jankari के अंदर। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम संविधान से जुड़ी विभिन्न समितियों के बारे में जानेंगे और इनका क्या-क्या कार्य था और किससे ये जुड़े हुए थे, सब जानेंगे इस वीडियो के बारे, इस वीडियो में। तो बिना वक्त गंवाए आइए स्टार्ट करते हैं संविधान से जुड़ी विभिन्न समितियाँ। तो जो पहली समिति है संघ शक्ति समिति। तो संघ और संघ और राज्य से संबंधित जो जितने भी निर्णय से संबंधित कमेटी थी, इससे जुड़े हुए थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। और जो दूसरी समिति थी संघीय संविधान समिति, तो इससे भी जुड़े हुए थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। और प्रांतीय स्तर पर जो हम देखते हैं राज्यों के गठन और उनसे संबंधित विभिन्न जो कार्य थे, उनका काम मुख्य रूप से सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को ही दिया गया था, जो बाद में भारत के उप प्रधानमंत्री बने थे। और सबसे महत्वपूर्ण संविधान के जो निर्माण में उसकी ड्राफ्टिंग से जुड़ी जो कमेटी थी, उससे जुड़े हुए थे doctor B R Ambedkar ji. ये कमेटी तो कई एग्जाम में पूछी भी गई है कि प्रारूप समिति से कौन जुड़े हुए थे, ड्राफ्टिंग कमेटी से कौन जुड़े थे, तो सबसे जो जुड़े हुए थे doctor B R Ambedkar ji इससे जुड़े हुए थे। और मूल अधिकार अल्पसंख्यकों के अधिकार से जुड़ी जो कमेटी थी, ये मैंने कई एग्जामों में देखा है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, अल्पसंख्यक अधिकारों से जो जुड़ी हुई और मूल अधिकार से जो कमेटी जुड़ी हुई थी उससे कौन रिलेटेड थे, उसके अध्यक्ष कौन थे, तो ये थे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, इससे जुड़े हुए थे। तो ये कमेटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम में पूछी गई है। और मूल अधिकार की उप समिति से जुड़े हुए थे जे बी कृपलानी जी, अल्पसंख्यक उप समिति से जुड़े हुए थे एच सी मुखर्जी जी। प्रक्रिया नियम समिति से जुड़े हुए थे राजेंद्र प्रसाद जी। प्रक्रिया कैसी होगी संविधान के निर्माण की और इसके क्या-क्या कार्य इसको तय करना है, इससे जुड़े हुए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। राज्यों के लिए समिति, राज्यों से समझौता संबंधित जो समिति थी उससे जुड़े हुए थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है। संचालन समिति, एक बार इसको देख लें अच्छी तरीके से, संचालन समिति और ये निर्णय प्रक्रिया समिति, ये दो, ये दोनों इनसे जुड़े हुए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये कमेटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई एग्जामों में पूछी गई है ये कमेटी। और जो एक केस छोटी समितियाँ थीं इनसे जुड़े हुए थे संविधान के कार्य संबंधित समिति जी वी मावलंकर जी, कार्य संचालन समिति से जुड़े थे डॉक्टर के एम मुंशी जी, सदन समिति से जुड़े हुए थे पट्टाभी सीतारमैया और ध्वज संबंधित तथार्थ समिति से जुड़े हुए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और एक एक और एक चीज़ है, ये भी देख लेते हैं हम, अमेरिकी संविधान विश्व का प्रथम लिखित संविधान है, जबकि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। तो विश्व का सबसे बड़ा संविधान जो है वो भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है और सबसे पहला लिखित संविधान जो है वो अमेरिका का संविधान कहलाता है। और एक चीज़ ये और देख लेते हैं हम, ड्राफ्टिंग कमेटी, ड्राफ्टिंग कमेटी से जुड़े हुए थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो कि इसके अध्यक्ष थे। एक बार मैं आपको इसको दिखाता हूँ। बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में गठित प्रारूप समिति संविधान सभा की सबसे विशिष्ट समिति में शामिल थी। इसका गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था और इसमें सात सदस्य थे। तो ये क्वेश्चन भी एक बार याद रख लें, पूछ लिया जाता है कई छोटे एग्जामों के अंदर कि इसके अंदर कितने सदस्य थे प्रारूप समिति के और इसका गठन कब हुआ था। तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रारूप समिति का गठन हुआ था और इसके अंदर सात सदस्य इससे शामिल थे। इसकी प्रमुख जिम्मेदारी, इसकी प्रमुख जिम्मेदारी संविधान का प्रारूप निर्धारित करना था। तो इसका कार्य था संविधान का प्रारूप ड्राफ्ट कैसे होगा संविधान, उसको निर्धारित करना था। संविधान सभा में डॉक्टर अंबेडकर का निर्वाचन बंगाल प्रांत से हुआ, बंगाल प्रांत से होता है, लेकिन विभाजन के कारण वह क्षेत्र पूर्वी पाकिस्तान में चला गया, इसलिए डॉक्टर अंबेडकर पुनर्निर्वाचन के बाद मुंबई से आए थे। तो ये क्वेश्चन भी रिलेटेड है डॉक्टर बी आर अंबेडकर से, पूछ लिया जाता है कभी कभार, तो एक बार आप देख लें। प्रारूप समिति के जो सदस्य थे उसके अंदर डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो कि अध्यक्ष थे इसके, N Gopala Swami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Iyer, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, doctor doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla और ये थे एम माधवन राव, जिन्होंने बी एल मित्र की जगह ली थी क्योंकि उन्हें स्वास्थ्य कारणों से त्याग देना पड़ गया था, तो इन्होंने बी एल जो माधव थे वो आए थे के एल मित्र, मित्र की जगह, और टी टी कृष्णमाचारी जी आए थे डी पी खैतान की मृत्यु के बाद उन्नीस सौ अड़तालीस के अंदर। तो ये क्वेश्चन भी दोनों याद रखें, कई छोटे एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कौन कौन इसके अंदर सम्मिलित होते और बाद में इसके अंदर शामिल हुए थे। तो ये छोटी सी वीडियो थी संविधान की समिति से जुड़ी हुई कि संविधान की समिति के अध्यक्ष कौन कौन थे, इनके निर्माण से संबंधित। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर कुछ कमी रह गई है तो मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके, मैं आने वाली वीडियो के अंदर इसको सुधारने का ज़रूर प्रयास करूँगा। आपने मेरी वीडियो को देखा, इसके लिए आपका दिल से धन्यवाद। अपना नाम रोशन करें, अपने परिवार का नाम रोशन करें और अपने देश का नाम रोशन करें। इसी उम्मीद के साथ thank you, thank you so much.